आप से एक rapid fire सवाल का round करना चाहते हूं फेवरेट पॉलिटिशिन नरेंद्रो मोदी यह कहना जरूरी होता है ना बीजेपी वालों के लिए नहीं आप अगर पूस्ते थे कि मोदी जी को छोड़ के बोलो तब मैं दूसरा अंसार मोदी जी को छोड़ के बोलिए फेवरेट प हम अच्छा फेवरेट पॉसिशन लीडर अगर आप उसको पुस्ते है तो मैं अभी बहुत दिन उपोजिशन अला का स्पीश नहीं देखा है बत एज आ है वरेटें रेट मैं जर्स फर्णंडेश को कफी परहा हूं और पूदी प्रेजंट प्रेजंट में है क्या देश मे पूदिशन बोलते इन्हें वाकाउधी करते है अप हाव यू एससे ए उपोजिशन लीडर इफ देख व्यू प्रेज पूदी प्रेज पास गिये थे वहला स्पीश वह जो चोडी जो बोलना भी टिक नहीं है लेकिन अच्छा ओवेसी जी राहूल गांधी जी इनमें कुछ चॉइस कर सकते हैं नहीं टेके ओवेसी जतना भी गलंड है वो तो बोलने का कोसिस करते हैं विद अर्गोमेंट तो इफ यू आक्स मी टू गीव पॉइंट बीटून वेसी और राहूल तो मुसको लगता है कि और पॉसको एस्पाउस करता है विद आउट स्टाडिंग तो वेसी उनसे बेटर है उनका नजर में बेटर होगा आपका नजर में पूछ रहे हैं तेखे मैं क्यों परू इस विशय में वेसी और राहूल आप बोली है मेरा फेवरे टीवी एंकर कौन है तीवी आंकर कौन ह ओके और फेवरेट एक्ट्रेस माधुरे देख से अरे वाँ तो में ओ जमाने पर जब में फिलिम देख था एक परसनल सवाल पूछू आपसे कहा जाता है कि आप जब कॉलेज में थे तो आपने अपनी पत्नी को जो आज आपकी पत्नी उन्हें कहा था कि एक दिन मैं मुख्य मंत्री बनूंगा ने उसका इशू ऐसा था शी लिटल शी कामस फ्रमें फैमिली तुरा हम लोग उसे ओ समय थोरा सा आप जो बोले एकॉनोमी के लिया रादर वाइसी उस्तू काम फॉमें डिफरें बेग्राउंड मेरा बेग्राउंड चिदा सदा था तो वी वेर इन कोट सदी ने हो रहा था किसले मेरा बड़ा भाई का सदी ने हो रहा था तो में सोड़ा जाना ठीक था हर दिन उनका माँ इस्तब करते थे तो में इसको बुला रहे माँ को बोलो ना you are you are going to marry with a future ship minister मैं तुझाए मौँ में तुथा के बनूँघ दिन लेकिन बन जाएगा वह विष्वास नहीं था उनको था उनको नहीं था पार अ महां जाना परेगा Union Government अभी नहीं सही है because Assam मैं personally बहुत हैपी हूँ जो मैं दो सल काम Assam में किया हूँ and Assam is in a transformation अगर मैं ओध्रान्सपोर्मेशन को इतने सकर पाता हूँ सक्सी बन सकता हूँ ये एक बैक्ती का एक जीवन में बहुत बड़ा उपलबदी होगा but decide party करते है लेकिन मेरा मन है कि 2021 तक बरिया से मैं इसको सलाओ 20 का बात सुनाओ होगा फिर आगे होगा but I think that मैं अगर पास साल इहां में काम करने का सुबिधा मिल जाता हूँ with the blessings of everybody Assam को एक बहुत बड़ा transformation journey हम लोग सब डेख पाऊंगा हम लोग साक्सी बनेगा लोग सभा में किती सीटे नौर्थीस से असाम और नौर्थीस 25 में से पिछली बात चौर मेरा लगता है कि as a NDA हम लोग 25 से 22 सीटे मिलेगा नौर्थीस में out of 25 we will get 22 21-22 from नौर्थीस as NDA और असाम में सोधा सीट है 11 तो में पक्का जितूंगा वो तो पिछली बार भी जीते हैं नौ नौ तो ग्यारा सीट तो हम पक्का जितूंगा बाकी और दो सीट में प्रयास रहेगा बड़ी बात कह रहे हैं हेमंता बिश्वा सर्मा लेडिज एंड जेंटलमेन आपके सामने असाम के मुख्य मंत्री बे बाक तरीके से आप जिस तरह से बात करते हैं दिल की भी बात करते हैं और मजे भी लेते हैं उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और असाम में आकर गोहाटी में आकर आपके साथ पब्लिक पंच करने के लिए बहुत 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 भख़गशी, मैं आपको धन्यवाद देथा हूँ, असाम बास ही?